हेलो स्टूडेंट, आप सभी का डिजिटल प्लेटफॉर्म seeksaa पे स्वागत है। तो आज हम लोग क्लास नाइन्थ का एक बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर स्टार्ट करने चाह रहे हैं, जिसका नाम है Motion, गति। क्या? Motion. ठीक है, तो Motion में हम लोग पढ़ेंगे इसका डिफिनीशन, रेफरेंस पॉइंट किसको कहते हैं, स्टेशनरी पॉइंट किसको कहते हैं, rest किसको कहते हैं, है ना, ये सब हम लोग पढ़ेंगे Motion में। इसके टाइप्स पढ़ेंगे, types based upon the path. Path पे ही हम लोग Motion का टाइप डिस्क्राइब करते हैं, ठीक है, कि कौन कैसा पाथ होगा तो उसका क्या नाम देते हैं हम लोग, ठीक है। फिर इसमें दो क्वांटिटीज के भी बारे में प-, पढ़ेंगे हम लोग। वो दो क्वांटिटीज है, Scalar Quantity और Vector Quantity. ये दोनों क्वांटिटीज को पढ़ना इसलिए इंपॉर्टेंट है कि हमें Physics में और भी कहीं भी जो प्रॉब्लम होगा ये दोनों के बारे में हमेशा सुनने को मिलेगा। क्या सुनने को मिलेगा? Scalar Quantity और Vector Quantity, ठीक है। तो इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। तो आज सबसे पहले Motion. तो Motion होता क्या है सर? Motion क्या होता है? तो आप लोग क्या बोलेगा, sir the movement of a body is called Motion. ठीक है, आपका भी ठीक है। जिस बॉडी में या ऑब्जेक्ट में गति हो, मूवमेंट हो, उसको क्या कहते हैं हम लोग? Motion. तो Motion जो है टाइम टू टाइम चेंज होता है, ठीक। फॉर एग्जाम्पल, आप पढ़, पढ़ रहे हैं, बैठ के पढ़ रहे हैं और मैं चल रहा हूं, तो आपको हम स्टेशनरी ले लेते हैं, है ना, या रेफरेंस। स्टेशनरी पॉइंट को ही हम लोग क्या बोलते हैं? Reference point. तो आपके रेफरेंस में जब हम मूवमेंट कर रहे होंगे तो हम क्या चीज में होंगे? Motion में। क्या होंगे? Motion में। तो हम लोग, हम जो है क्या कर रहे हैं, आपके रेफरेंस पॉइंट पे लेते हैं तो हम क्या कर रहे हैं, चल भी रहे हैं और टाइम टू टाइम क्या हो रहा है, हमारा Motion चेंज हो रहा है, है कि नहीं, हमारा चेंज हो रहा है। तो a body is said to be a mo-, in motion when its position changes with respect to time. Okay, ये सेकंड डेफिनेशन आपको बताया है ना। और थर्ड पॉइंट आपको क्या बोलेंगे इसमें, Motion में, when a body is in motion या when a body is in movement with when it changes position with respect to stationary point. At that stationary, stationary point को हम लोग क्या बोलते हैं, अभी आपको बताया, रेफरेंस पॉइंट। ठीक है, स्टेशनरी मींस जो वस्तु या बॉडी या ऑब्जेक्ट जो अस्थिर रहता है। फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल देखिए, अभी ट्री, ठीक है, ट्री क्या रहता है, रोड के साइड में रहता है, और रोड, रोड पे हम लोग चलते हैं या बस गाड़ी चलती है, तो ट्री के रिस्पेक्ट में जो गाड़ियाँ चल रही है तो वो क्या हो जाएगा, Motion में। किसके रिस्पेक्ट में, ये किसके रेफरेंस पॉइंट में, ट्री, हमारा ट्री क्या हो जाएगा, रेफरेंस पॉइंट, ठीक, और उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, स्टेशनरी, अभी बताए। तो उसके रिस्पेक्ट में हमारा जो मूवमेंट होगा, गाड़ी का जो मूवमेंट होगा, हमारा जो भी मूवमेंट होगा, तो हम लोग Motion में कहलाएँगे, ठीक है। अब कुछ एक और एग्जांपल बहुत बढ़िया लेते हैं आप लोग के सामने, ट्रेन। क्योंकि आप कहीं भी जाइएगा, बड़े लोग जो भी होंगे, बड़े लोग, जैसे आप बोलिए क्या पढ़ रहे हो, Motion, तो सबसे पहला वो एग्जांपल ट्रेन ही पे पूछते हैं, ठीक है। मान लिया जाए मैं ट्रेन में हूँ, ट्रेन चल रही है, ठीक है, जो बाहर ट्री है उसके रिस्पेक्ट में हमारा क्या हो जाएगा, हम rest में है कि Motion में है, बताइए बताइए। हम ट्रेन में बैठे हुए हैं, ट्रेन चल रही है, बाहर जो ट्री है उसके रिस्पेक्ट में हमारा क्या हो जाएगा, rest या Motion? Yes, Motion. क्या हो जाएगा, हम Motion में हैं ट्री के रिस्पेक्ट में, ठीक है, समझ गए। अगर मान लिया जाए दो लड़के हैं, राम और श्याम, ये दोनों कहाँ बैठे हैं, ट्रेन में बैठे हैं, ठीक। ट्रेन मूव कर रही है, क्या कर रही है, मूव कर रही है, तो ये दोनों क्या चीज में है, दोनों rest में है या Motion में है? ये दोनों ट्रेन तो मूव कर रही है लेकिन ये क्या हो जाएँगे, rest में है, ठीक है, क्या है, rest में, लेकिन ट्रेन मूवमेंट, ट्रेन मूव कर रही है, ठीक है। मान लिया जाए ट्रेन मूव कर रही है, बाहर मैं भी मूव कर रहा हूँ, क्या कर रहा हूँ, मैं भी मूव कर रहा हूँ। ट्रेन का स्पीड 10 किलोमीटर पर आवर है और हमारा भी स्पीड 10 किलोमीटर पर आवर है, तो आप बताइए मूव Motion कौन, Motion में कौन होगा, ट्रेन होगा कि हम होंगे या दोनों नहीं होगा? तो इसका आंसर क्या होगा बताइए, ठीक है। अब देखिए सबसे पहले ट्रेन और जो हम बाहर मूवमेंट कर रहे थे दोनों का स्पीड क्या है, 10 किलोमीटर पर आवर, मतलब दोनों का स्पीड सेम है, ना एक्सेलरेट कर रहे हैं ना डी एक्सेलरेट कर रहे हैं ना, ठीक है। तो हम लोग दोनों क्या हो जाएँगे, rest में, क्या हो जाएँगे, rest में। अब इसी चीज को मेरा मूवमेंट और ट्रेन का मूवमेंट अगर ट्री के रेफरेंस पॉइंट से हम ले लें तो क्या हो जाएगा? हम, मैं और ट्रेन का दोनों मोमेंट क्या हो जाएगा? Motion में। समझ गए? ठीक है। तो तो ये ट्रेन से रिलेटेड आपका एग्जाम्पल था। तो ऐसे सारी एग्जाम्पल, बहुत सारे एग्जाम्पल आप खुद से सोच करके आप उसको Motion को और rest को समझ सकते हैं। ठीक है। अब देखिए, तो Motion को हम अभी बताए थे, इसका टाइप्स होता है डिपेंडिंग अपॉन द पाथ। जिसका जैसा पाथ होगा उसका उस तरह से उसको नाम दिया गया है। तो पहला क्या है? पहला आप linear, linear motion. Linear motion से आप क्या समझते हैं? स्ट्रेट, है ना। जिस बॉडी और ऑब्जेक्ट का Motion स्ट्रेट में हो उसको हम लोग क्या कहते हैं? Linear motion. समझ गए? फिर, फिर बताइए ऑसिलेटरी। ऑसिलेटरी Motion आप लोग अपने घर, घर में जरूर देखे हैं, कोई बता सकते हैं इसका एग्जाम्पल ऑसिलेटरी Motion का? टू एंड फ्रो Motion होता है, इतना तो आपको हिंट दे दिया हूँ। यस, पेंडुलम वॉच। ठीक है, पेंडुलम वॉच में आप देखे होंगे, जिसके घर में पेंडुलम घड़ी होती होगी उसके यहाँ देखे होंगे, जो नीचे का जो पेंडुलम होता है वो क्या रहता है? टू एंड फ्रो Motion, है ना। इस तरह से वो रोटेट करते रहता है, सिंक करते रहता है। तो क्या उसको कहते हैं? इसमें क्या हो जाएगा एग्जाम्पल? पेंडुलम वॉच। ठीक है, मींस पेंडुलम घड़ी। और अब वाइब्रेटरी Motion, ठीक है, इसी को ऑसिलेटरी Motion को ही वाइब्रेटरी Motion भी कहते हैं। ठीक है, और इसी में एक और टाइप्स आ जाता है, क्या है? सर्कुलर Motion. क्या है? Circular Motion. और इसी को एक और नाम देते हैं, anybody guess? Yes, circulatory Motion. क्या? Circulatory Motion.
तो सर्कुलेटरी Motion तो सिंपल है, है ना, जो सर्कुलर पाथ फॉलो करें या सर्कुलर पाथ फॉलो करें। आप लोग तो सुबह सुबह अपने आप को फिजिकली फिट रहने के लिए सुबह सुबह दौड़ते हैं ना, है ना, तो वो आपका पाथ क्या रहता है, चाहे स्क्वायर में होता है चाहे सर्कुलर पाथ होता है। ज्यादातर लोग सर्कुलर पाथ में ही चलते हैं क्योंकि सर्कुलर पाथ में अपन को रोटेट करने में इजीली होता है, लेकिन स्क्वायर पाथ फॉलो नहीं करते हैं, ठीक है। तो सर्कुलर पाथ जो फॉलो करते हैं हम लोग दौड़ने के लिए, उसी को बोलते हैं सर्कुलर Motion. तो वहां भी देख लीजिए क्या हो रहा है, टाइम टू टाइम आप चेंज कर रहे हैं, है ना, और <coughs> सॉरी, और किसी के रेफरेंस या स्टेशनरी पॉइंट से आप लीजिएगा तो आप क्या सर्कुलर Motion में भी आपको क्या कहा जाएगा, आप Motion में हैं, है ना। तो ये तीन प्रकार आप समझ गए ना विथ एग्जाम्पल, ठीक है। अब इसमें एक इतना बातों में आपको हम समझा रहे हैं rest. Rest किसको कहते हैं? जो बॉडी में मूवमेंट नहीं हो, ठीक है, अपना पोजीशन टाइम के रिस्पेक्ट में चेंज ना करता हो, उस बॉडी को क्या, क्या कहते हैं हम लोग? Rest, ठीक है। A body is said to be in rest when its position cannot changes with respect to time, ठीक है। तो rest आप समझ गए, ठीक है। Rest मतलब यह मैं देखो यहां मैं स्टैंड हूं, अभी मैं क्या हूं, पूरी तरह से rest में हूं, ठीक है। टाइम के अकॉर्डिंग मैं क्या चेंज हो रहा हूं, नहीं हो रहा हूं। आप भी पढ़ रहे हो, पढ़ रहे हो ना, टाइम के अकॉर्डिंग तुम चेंज कर रहे हो पोजीशन, नहीं, अपने टेबल पे बैठे हो तो आप अभी rest में हो। लेकिन जब आप मूवमेंट में लिए तो क्या हो जाएगा, ये चेंज हो रहा है, तो आप Motion में आ जाएंगे। तो कहने का मतलब क्या हुआ, जब बॉडी का Motion चेंज हो जाए विथ रिस्पेक्ट टू टाइम तो उसको कहते हैं अपन Motion, है ना। किसी भी बॉडी का मूवमेंट चेंज हो तो उसको क्या कहते हैं, Motion. Rest क्या होगा, किसी भी बॉडी और ऑब्जेक्ट का मूवमेंट, जब मूवमेंट होता हो और पोजीशन चेंज नहीं करता हो विथ रिस्पेक्ट टू टाइम तो उसको rest बोलते हैं। Rest में हमारा मूवमेंट नहीं होता, ठीक है। अब, अब इसमें समझते हैं हम लोग दो क्वांटिटीज के बारे में, ठीक है। ये दो क्वांटिटीज समझना इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि आप Physics में ये दो टर्म के बारे में पर डे सुनना है। क्या सुनना है? पर डे, ठीक है। तो सबसे पहला दो क्वांटिटीज क्या क्या होते हैं, पहला आपका होता है Scalar Quantity, और दूसरा क्या होता है? Vector quantity. ठीक है, तो ये दोनों के बारे में जानना बहुत जरूरी है, ठीक है, क्योंकि ये दो टर्म जो है आपको पर डे सुनने को मिलेगा। तो सबसे पहला scalar, those quantities says to be a scalar whose own magnitude. सिर्फ Scalar Quantity में आपको क्या मिलेगा? मैग्नीट्यूड। इसमें सिर्फ आपको वैल्यू मिलेगा और डायरेक्शन नहीं मिलेगा। क्या मिलेगा? सिर्फ मैग्नीट्यूड, डायरेक्शन नहीं मिलेगा। इसलिए मैं इसको क्या कर दिया हूं? क्रॉस। तो मैग्नीट्यूड किसे मिलेगा? डिस्टेंस, स्पीड। तो इसमें एग्जांपल क्या हो जाएगा? डिस्टेंस, स्पीड। डिस्टेंस और स्पीड में सिर्फ और सिर्फ आपको मैग्नीट्यूड मिलेगा, मींस इसका वैल्यू, डायरेक्शन इसमें नहीं मिलेगा। ठीक है, Vector Quantity किसको बोलते हैं? Vector Quantity उस क्वांटिटी को बोलते हैं जिसमें दोनों मिलते हैं, मैग्नीट्यूड भी मिलता है और डायरेक्शन भी मिलता है। इसमें क्या मिलता है? मैग्नीट्यूड, और क्या मिलता है? डायरेक्शन। मींस इसमें ये दोनों मिलता है। इसमें आपको वैल्यू भी मिलेगा और किस डायरेक्शन में है वो वैल्यू, वो भी आपको इसमें पता चल जाएगा, इसमें Vector Quantities में। तो इसमें आपका एग्जाम्पल क्या हो जाएगा? एनीबॉडी? इसमें आपको एग्जाम्पल हो जाएगा displacement, displacement, velocity and so on. ठीक है, अब आप सोचते होंगे सर ये याद नहीं होगा, आपको ऐसा लग रहा होगा ना सर ये याद नहीं होगा। तो सबसे पहले आप देख लीजिए अल्फाबेट के अनुसार सबसे पहले क्या आता है? एस, फिर वी आता है, आता है ना। तो एस Scalar मींस इसमें जो पहले आ रहा है उसमें सिर्फ मैग्नीट्यूड मिलेगा, ठीक है, ऐसे याद रखना। Scalar पहले आ रहा है तो इसे मैग्नीट्यूड सिर्फ मिलेगा। वेक्टर अल्फाबेट के अनुसार, एबीसीडी के अनुसार वी बाद में आ रहा है, तो ये बाद में आ रहा है मतलब ज्यादा आ रहा है, ज्यादा आ रहा है तो इसमें दो क्वांट, दो वैल्यू मिलेंगे। क्या क्या मिलेंगे?
मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन। इस तरह से Scalar और वेक्टर में कंफ्यूज कभी मत होना, ठीक है। याद एकदम कैसे याद रखना, एस अल्फाबेट के अनुसार पहले आता है तो उसमें सिर्फ मैग्नीट्यूड मिलेगा, और अल्फाबेट के अनुसार वेक्टर बाद में आ रहा है, बाद में आ रहा है मतलब ज्यादा आ रहा है, तो उसमें क्या होगा, मैग्नीट्यूड प्लस डायरेक्शन दोनों मिलता है, ठीक है। ठीक, कभी कंफ्यूज नहीं करोगे कि Scalar और Vector Quantity क्या होता है। ओके, ठीक है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं ना?